फ्रेंड, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले देखिए अगर आप B.Ed या BTC करने वाले हैं 2020 में, या देखिए आप B.Ed एंट्रेंस की तैयारी करें तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। देखिए इसमें हम देखेंगे BTC करने के बाद आपके लिए कैरियर ऑप्शन क्या-क्या है। अगर आप B.Ed करते हैं तो देखिए आपके लिए कैरियर ऑप्शन बढ़ जाते हैं। तो आप वीडियो में बने रहे, हम इसकी जो पूरी प्रक्रिया होगी स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। और यहाँ पे फीस देखिए आपकी, अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज में आपका एडमिशन होता है B.Ed या BTC में तो आपकी फ़ीस बहुत कम लगती है, नाम मात्र एक तरीके से फ्री होता है। अगर आपका प्राइवेट कॉलेज में आपका एडमिशन होता है तो आपकी जो फीस है बहुत ज़्यादा आपकी लगती है। सबसे पहले हम देखेंगे कि जॉब किस में जल्दी लगेगा, B.Ed या BTC करने के बाद। तो देखिए जॉब की जो ये अब प्रक्रिया है वो प्राइमरी और जूनियर दोनों के लिए बराबर हो चुकी है इसमें, क्योंकि BTC में जो है BTC करने के बाद आप प्राइमरी जूनियर दोनों में जा सकते हैं, B.Ed के बाद भी आप प्राइमरी और जूनियर दोनों में आप अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए जैसे ही आपका B.Ed जो है फर्स्ट ईयर कंप्लीट हो जाता है उसके बाद आप टेट या सी टेट का आप एग्ज़ाम दे सकते हैं और वैलिड भी आपका होगा। देखिए ये केवल क्वालिफाइंग करना होता है आपकी, इसमें मेरिट जॉब में जो है मेरिट अभी ये नहीं लगती इसमें। अब इसके बाद अगर आपका BTC में दो सेमेस्टर आपके कंप्लीट हो चुके हैं तो आप टेट या सी टेट का एग्ज़ाम दे सकते हैं, ये भी क्वालिफाई होगा B.Ed और BTC दोनों के लिए। देखिए अब इसके बाद देखिए सुपर टेट में कौन अप्लाई करेगा। देखिए सुपर टेट में वे अप्लाई करेंगे जैसे ही वैकेंसी आएगी प्राइमरी और जूनियर कोई सी भी आपकी आ जाए। तो इसमें देखिए अगर आपका B.Ed या BTC कंप्लीट है तो आप इसके लिए अप्लाई करोगे उसमें, और उसके बाद आपकी जॉब की मेरिट लगेगी। तो ये किस प्रकार से आपकी मेरिट लगेगी देखिए इसमें हाई स्कूल का 10% ऐड होता है, इंटर का भी 10%, ग्रेजुएशन का 10% और आपका B.Ed या आपका BTC आपने किया है तो उसका भी आपका 10% ऐड होगा। और सुपर टेट का जो ऐड होता है यहाँ पे 60% आपका ऐड होगा। इन पांचों को मिला के देखिए आपकी फाइनल मेरिट तैयार होगी और जिसकी मेरिट हाईएस्ट होगी वही उसके लिए चुने जाएंगे वैकेंसी के लिए। अब आपके मन में ये होगा कि हमारी हाई स्कूल में कम है, इंटर में कम है, तो क्या जॉब के चांस कम है या ज़्यादा है। तो देखिए जॉब के चांस आपके बराबर है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे सुपर टेट में मेहनत करते हैं, अगर आपका हाई स्कूल में कम परसेंटेज है देखिए, तो आप आराम से आप पा सकते हैं जॉब इसमें।
देखिए अगर किसी के हाई स्कूल में मान लीजिए सत्तर परसेंट है और आपको लग रहा है कि आपकी मेरिट कम है, यानी कि आपके है हाई स्कूल में साठ परसेंट, तो देखिए आप यहाँ पे सुपर टेट में ना दो से तीन क्वेश्चन आप फालतू कर दीजिए तो आपका यहाँ पे बराबर हो जाएगा इन्हीं के। देखिए अगर आपका देखिए यहाँ पे दो या तीन क्वेश्चन आप कर देते हैं फालतू, तो ये आपके जो आपकी परसेंटेज थी हाई स्कूल की दस परसेंट कम थी यहाँ पे, और यहाँ पे आपको तुरंत दो या तीन क्वेश्चन से ही आपकी भरपाई उसकी हो जाएगी। तो आपको मेहनत करनी है सुपर टेट के लिए, यानी कि आप अभी से जो है अपना एक तैयारी लेके चले उसको। देखिए इसके बाद आप इसमें B.Ed और BTC की प्रवेश की प्रक्रिया क्या है। देखिए B.Ed में होता है एंट्रेंस एग्जाम होता है, उसी के आधार पे आपकी कट ऑफ बनती है एंट्रेंस एग्जाम के आधार पे, और जिसकी मेरिट अच्छी होती है, नंबर अच्छे आते हैं, उनको मिलता है गवर्नमेंट कॉलेज या फ्री सीट मिलती है उनको। इनकी जो फीस होती है फर्स्ट ईयर की, ये होती है पाँच से छः हज़ार के आसपास। और B.Ed में अगर आपको प्राइवेट सीट मिलती है, यानी कि आपको फ्री सीट नहीं मिलती है, तो आपकी जो फर्स्ट ईयर की फ़ीस होगी वो होगी पचपन से लेके साठ हज़ार रुपये आपके, और सेकेंड ईयर की फ़ीस होगी पैंतीस हज़ार। इसके बाद देखिए BTC की क्या प्रक्रिया है। BTC में एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होता, इसमें मेरिट बेस आपका एडमिशन होगा। मेरिट किस प्रकार से लगेगी आपकी, टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के आपकी मा जो मार्कशीट होगी, आपकी परसेंटेज होगी, वो देखी जाएगी। मान लीजिए आपके सत्तर, सत्तर और सत्तर परसेंट है, तीनों आपके हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन के आपकी जो परसेंटेज होगी, इनके आधार पे आपका एडमिशन होगा। देखिए प्रत्येक ज़िले में जो डाइट गवर्नमेंट कॉलेज है उसमें BTC गवर्नमेंट कॉलेज की जो फीस होती है वो होती है दस से बारह हज़ार रुपये, और प्राइवेट की जो फीस होती है ना वो देखिए मान लीजिए आपके चार सेमेस्टर होते हैं उसमें, यानी कि एक साल की जो फीस होती है इसमें ये लगेगी पचपन से लेके साठ हज़ार रुपये BTC में। और सेकंड ईयर में भी आपकी जो यानी कि थर्ड और फोर्थ सेम होगा, इसमें भी आपकी पचपन से साठ हज़ार रुपये लग जाती है। और B.Ed में देखिए, B.Ed में फर्स्ट ईयर में लग रही थी और सेकंड ईयर में जो थी फीस यहाँ पे कम हो जाती है, पैंतीस हज़ार रुपये आपकी लगती है। तो इस प्रकार से आपकी जो फीस है प्राइवेट की काफ़ी ज़्यादा है इसमें BTC में। अगर आपका टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन में आपके मार्क्स कम हैं तो आप B.Ed एंट्रेंस की तैयारी करिए। देखिए अभी आपके पास एक महीना है, अगर आप फ्री सीट आराम से आप निकाल सकते हैं B.Ed में, और अपनी जो फीस है देखिए बहुत सारी आप बचा सकते हो उसमें। देखिए यहाँ पे B.Ed और BTC में दो दो लाख सीट है। देखिए ये हुई बी, BTC और ये B.Ed की। देखिए अब इनमें फ्री सीट कितनी है, तो फ्री सीट देखिए BTC में भी दस हज़ार है देखिए पूरे यूपी के अंदर, और B.Ed में भी केवल दस हज़ार फ्री सीट है पूरे यूपी के अंदर।
अगर आप इंट्रेंस एग्ज़ाम में बहुत अच्छा करते हैं तो आप B.Ed में आराम से एक महीने की तैयारी में आप फ्री सीट निकाल सकते हैं। अभी यहाँ पे आगे क्वेश्चन है कि B.Ed किस यूनिवर्सिटी से करें, तो देखिए आपको जो यूनिवर्सिटी बेहतर लगे आपके पास हो या आप पहले से पढ़ रहे हो वो आप चूज़ कर लीजिए। क्योंकि इसमें देखिए एग्ज़ाम जो होते हैं ना BTC में, BTC में चार सेमेस्टर होते हैं, आपको देखिए पता होगा, देखिए चार सेमेस्टर होते हैं BTC में। तो अगर आप B.Ed करते हैं तो B.Ed में देखिए कुछ यूनिवर्सिटियाँ जो पेपर कराती है वो ईयरली कराती है और कुछ यूनिवर्सिटियों में सेमेस्टर वाइज होता है। तो अगर इसमें फ़ायदा क्या है आपका ईयरली में, बार बार आपकी ट्रेनिंग नहीं होगी इसमें और आप जो है एक साल में एक बार आप इसमें पेपर दे सकते हैं। अगर आप सेमेस्टर वाइज जो यूनिवर्सिटी है उससे B.Ed करते हैं तो आपको यहाँ पे चार बार आपको पेपर देने होंगे उसमें BTC की तरह इसमें। इसके बाद देखिए यहाँ पे आपको योग्यता सभी को पता है। इसके बाद देखिए फीस मैंने आपको बता दी गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज की, B.Ed की अलग और BTC की अलग। देखिए तो यहाँ पे इसके बाद देखिए सीट मैंने बता दी, जो फ्री सीट है देखिए BTC में भी दस हज़ार सीट है और B.Ed में भी दस हज़ार सीट है। एडमिशन की प्रक्रिया आपको मैंने बता दी। अगर आपके हाई स्कूल, इंटर और ग्रेजुएशन में बहुत ज़्यादा आपकी परसेंटेज अच्छी है तो आपको जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं, डाइट कॉलेज होते हैं BTC में, वो आपको मिल जाएंगे उसमें। अगर आपकी परसेंटेज अच्छी नहीं है तो आप B.Ed का देखिए इंट्रेंस एग्जाम निकालिए और आप फ्री सीट ले सकते हो उसमें। इसके बाद देखिए सिलेक्शन की प्रक्रिया मैंने बताई आपको, टेट क्वालिफाई है, उसके बाद सुपर टेट होता है, कंप्लीट होने के बाद आपका और आपकी परसेंटेज, आपकी जो सिलेक्शन की जो मेरिट बनती है वो हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन और आपकी B.Ed या BTC की दस दस परसेंट आपकी चारों की मिला के और सुपर टेट का साठ परसेंट मिला के आपकी फाइनल मेरिट बनती है। अब देखिए आपके लिए ऑप्शन क्या है B.Ed और BTC के लिए। देखिए इसमें इससे पहले देख लेते हैं हम स्कॉलरशिप के बारे में। देखिए B.Ed और BTC दोनों में स्कॉलरशिप आती है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है स्कॉलरशिप नहीं आ पाती। अगर आती है तो देखिए एससी की तो हंड्रेड परसेंट आती है, एससी और एसटी की। रही बात जनरल और ओबीसी की, तो देखिए पिछले साल तो आई थी, लेकिन अभी क्या है, अभी जो जनरल और ओबीसी की सभी स्टूडेंट की अभी जो स्कॉलरशिप है वो नहीं आई इसमें। तो अगर आप देखिए B.Ed या BTC प्राइवेट कॉलेज से भी करते हैं तो आपकी स्कॉलरशिप में जो फीस लगी थी वो आपकी वापस हो जाती है। अब इसमें देखिए आगे अब बात करते हैं हम यहाँ पे कैरियर ऑप्शन की। तो देखिए इसमें BTC, देखिए BTC में अगर आप BTC कर लेते हैं तो आपके पास जो ऑप्शन है वो है प्राइमरी और जूनियर। आप प्राइमरी और जूनियर दोनों में जा सकते हैं। अगर आप B.Ed करते हैं, देखिए अगर आप B.Ed करते हैं तो आप primary, junior, TGT, PGT, LT grade सभी जो ये वैकेंसी होती है उनमें आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए इसके अलावा जो अदर स्टेट होते हैं उनमें भी आप जो वैकेंसी आएगी वहाँ पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें देखिए। और आपका प्राइमरी और जूनियर देखिए, प्राइमरी और जूनियर B.Ed और BTC दोनों की जो सिलेक्शन की प्रक्रिया है वो बराबर हो चुकी है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे आपका टीजीटी के लिए आपका क्या-क्या इसमें मांगा जाता है। आपका एक तो B.Ed मांगा जाता है, देखिए B.Ed के साथ साथ आपका आपने B.Ed किया, उसके बाद आपका यहाँ पे आपके सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन मांगा जाता है। मान लीजिए मैं आर्ट साइड से हूँ तो मुझे जो है मेरे पास आर्ट साइड के दो सब्जेक्ट होने चाहिए देखिए कॉम्बिनेशन के लिए। मान लीजिए मेरे पास जो है देखिए बीए में हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है और पॉलिटी है। देखिए पॉलिटी और इकोनॉमिक्स, इनमें से देखिए ये चार पांच सब्जेक्ट जो है देखिए इनमें से दो सब्जेक्ट होने ज़रूरी है। अगर आप टीजीटी दे, दे सकते हैं, अगर आपके पास देखिए मान लीजिए हिस्ट्री और ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, बाकी आपके पास कोई भी सब्जेक्ट नहीं है, आपके पास यहाँ, यहाँ पे मान लीजिए एक एजुकेशन है और एक है आपके पास हिंदी है बीए में मान लीजिए आपके पास, तो आप देखिए टीजीटी का आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते आर्ट साइड वाले। देखिए आपके पास दो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन जरूरी है, देखिए ये आप देख लीजिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे यूपी में क्या होता है, पीजीटी के लिए देखिए पीजीटी के लिए आपके पास एमए, एमएससी, एमकॉम होना अनिवार्य है। अगर आप अदर स्टेट में जो पीजीटी होता है उसमें आप अप्लाई करोगे तो उसमें क्या होता है आपका एमए, एमएससी, एमकॉम के साथ साथ B.Ed भी मांगा जाता है। देखिए अगर अभी देखिए आपके पास एमए, एमएससी या एमकॉम है पहले से ही, तो आपके पास देखिए पीजीटी का ऑप्शन है, क्योंकि अभी चालीस हज़ार वैकेंसी आने वाली है टीजीटी और पीजीटी को मिला के, तो आप पीजीटी का एग्ज़ाम दे सकते हैं। देखिए अब आप मुझे कमेंट करके बताइए B.Ed अच्छा है या BTC अच्छा है। देखिए आपको जो बेहतर लगे, मान लीजिए आपकी परसेंटेज अब मान लीजिए हाई स्कूल में अस्सी है, इंटर में अस्सी है और आपका बीए में सत्तर है, तो आप देखिए BTC करिए। अगर आपका फ्री सीट पे हो जाता है तो भाई आप एक लाख रुपए बचाइए ना अपना, आप BTC करिए वहाँ पे। लेकिन अगर आपके पास देखिए कैरियर ऑप्शन की बात करें तो B.Ed में बहुत ज़्यादा आपके पास कैरियर ऑप्शन है, प्राइमरी, जूनियर, टीजीटी, पीजीटी और एलटी ग्रेड। इसके अलावा भी कई सारी और वैकेंसी देखिए अभी जो बीओ वाला फॉर्म आया था उसमें केवल केवल B.Ed वाले जो है अप्लाई किया है उन्होंने।
और अगर आपकी परसेंटेज थोड़ा सा कम है तो आप देखिए B.Ed करिए। देखिए B.Ed के बाद आपके काफ़ी सारे ऑप्शन बन जाएंगे, क्योंकि देखिए जो टीजीटी की जो वैकेंसी होती है ना, इसमें आपकी कोई परसेंटेज नहीं मांगी जाती है। आपके पास केवल बीए, बीएससी, बीकॉम के साथ साथ आपका B.Ed कंप्लीट होना चाहिए। उसमें आपकी हाई स्कूल इंटर ग्रेजुएशन की कोई परसेंटेज आपकी नहीं मांगी जाएगी। इसमें जो ये जो टेस्ट होगा उसी के आधार पे आपको जो है इसमें देखिए दोनों B.Ed और BTC दोनों दो साल के हैं। देखिए रही बात फीस की, तो देखिए फीस जो है देखिए B.Ed में थोड़ा सा कम है, देखिए BTC में ज़्यादा है, जबकि कैरियर ऑप्शन भी आपके पास B.Ed में ज़्यादा है। तो देखिए आपको जो अच्छा लगे आप, आप वो करिए। और अभी आपके पास जो B.Ed में आपके पास लगभग एक महीने से ज़्यादा है एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए, और इसमें मेहनत करिए आप। देखिए आपके पास जो सब्जेक्ट है, देखिए हिंदी है, आपका जीके है, रीजनिंग है, और आपका जो बीए, बीएससी, बीकॉम में आपने सब्जेक्ट पढ़ा है उनसे आपके क्वेश्चन आएंगे। तो आप इसमें देखिए अच्छे से तैयारी करिए और फ्री सीट निकालने का पूरा कोशिश करें, पूरा दम लगा दे इसमें। और ये जो मेहनत होगा आपका, ये अभी टैट आगे टैट और सुपर टैट आगे की आगे तक आपको ये जो है हेल्प करेगा।